Hello friends, welcome back to our channel. तो देखिए, आज मैं लगभग सिक्स मंथ के बाद अपना balcony में खाद डाल रही हूँ और कौन सा खाद डाल रही हूँ चलिए दिखाती हूँ। ये है वर्मी compost, लगभग सौ ग्राम के हिसाब से है और ये मैं छः महीना बाद डाल रही हूँ। मैं विंटर के पहले ही डाली थी, नवंबर में लगभग। और देखिए, यह है सीवीड, लगभग दस पौधा के हिसाब से मैं डाल रही हूँ और मैं बनाई हूँ, ये मैं दिखाऊँगी आप लोग को इस वीडियो में। देखिए सीवीड है और ये है एक ब्रश मंगाई हूँ और नीम का खली नहीं था मेरे पास, तो मैं नीम के खली मंगाई हूँ एक के जी। देखिए ये नीम के खली है, तो इसको भी मैं थोड़ा सा थोड़ा करके तीन बार डाल रही हूँ। मान के चलिए सौ ग्राम इसको भी डाल रही हूँ, क्योंकि balcony में मैं साल में दो से तीन सीजन ही खाद डालती हूँ, बिल्कुल भी नहीं डालती हूँ। और जब भी डालती हूँ वर्मी compost ही डालती हूँ, क्योंकि वर्मी compost से बेस्ट कोई खाद नहीं है और नीम खली से। और सीवीड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स तो पौधे को ग्रीन और हेल्दी रखता है, रूट को भी डेवलप करने में मदद करता है। तो देखिए हमारे यहाँ ये लिक्विड अभी नहीं आया है दुकान में, बीज भंडार में, तो मैं ऐसे ही मंगाती हूँ। ये देखिए यूफोरबिया मिली है, ये सारे कटिंग मैं एक ही बार लगाई थी, ब्रह्म कमल, फिलोडेंड्रम। और ये देखिए इसमें कितना ज़्यादा साग ग्रो हो गया है, तो सब हटाऊँगी। इसमें भी मैं विंटर में एक बार डाली थी, छोटा सा बिल्कुल पौधा था, और इसका दो कटिंग मैं लगाई हूँ। देखिए तो नीचे से कितना ज़्यादा ब्रांच इसमें आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ये बहुत इजी टू ग्रो पौधा है, कैसे भी आप इसको लगा दीजिए। देखिए इसका एक कटिंग मैं लगाई थी, वो लग गया है। और यहाँ से देखिए कितना ज़्यादा स्टेम्प निकला है, तो इसका कटिंग आप अभी भी लगा सकते हैं मई जून में, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए इसमें इतना ज़्यादा ग्रोथ हो रहा है, तो हल्का हल्का कोड़ाई कर दे रही हूँ, बिल्कुल सूख गया है। ये है देखिए jade plant, ये भी काफ़ी हेल्दी ग्रोथ में है और इसका भी पाँच छः कटिंग ग्रो हो गया है, लेकिन सब मैं शेडी प्लेस में रख दी थी तुलसी के पीछे, तो उसका पत्तियाँ झड़ गया है। मैं दिखाई भी थी शॉर्ट्स वीडियो में। देखिए इसमें भी मैं एक ही बार खाद डाली हूँ विंटर में, जब कलेंचों का रिपोर्ट कर रही थी। इधर देखिए फिलोडेंड्रम और ये ब्रह्म कमल है, और देखिए अरिका पाम, तो इसमें तो मैं फरवरी में डाली थी, लेकिन इधर बनाई हूँ तो देखिए ये मैं दो दिन से बना के रखी थी, जिस दिन शॉर्ट्स वीडियो डाली थी। ये इसी का पानी था, इसी में मैं नीम खली, वर्मी compost और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सब डाल दी थी। तो देखिए बहुत अच्छा बन के रेडी हो गया है। इसमें पानी मिलाऊँ ना मिलाऊँ कोई दिक्कत नहीं, लगभग बीस लीटर पानी है ये। ये एसी का पानी इसी बकेट में गिरता है, तो मैं इसी में डाल देती हूँ, क्योंकि काफ़ी प्योरीफाइड पानी होता है तो अच्छा होता है, मेरा पौधा का तो अच्छा ग्रोथ होता है इससे। लेकिन इसको भी कम मात्रा में आप डालिएगा, लेकिन फिर भी देखिए मैं पानी लेकर आई हूँ तो थोड़ा मिक्स करके कम डालूँगी, क्योंकि अभी काफ़ी गर्मी है। और हमारे यहाँ अलर्ट किया गया है कि दस से तीन तक नहीं निकलना है, उनतीस जून से लेके तीन जून तक। तो जो भी काम है सुबह सुबह ही आप लोग कर लीजिए, क्योंकि जान बचे तो लाखों पाएँ। पहले अपना जान है तब कुछ है फ्रेंड्स तो आप लोग सुबह ही अपना काम कर लीजिए या शाम को फिर कीजिए। तो देखिए मैं दो दिन पहले ही बना दी थी, मुझे मालूम नहीं था, लेकिन balcony में मेरा धूप नहीं आता है, बस ब्राइट लाइट हमेशा आता है। तो मैं डाल रही हूँ, नौ बजे लगभग डाल रही हूँ। आप लोग शाम को डालिए और जो बचेगा वो मैं आँगन के पौधा में डालूँगी, लेकिन अभी नहीं डालूँगी, शाम को डालूँगी। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सब में मैं डाल दी, क्योंकि सबको नीम खली का ज़रूरत है और वर्मी compost का भी ज़रूरत है। देखिए ये सब कटिंग में मैं एक बार भी नहीं डाली हूँ। आप लोग हमेशा होममेड लिक्विड देखते होंगे, लेकिन terrace पे या आँगन में ही इस्तेमाल करती हूँ। मैं balcony में कभी भी इसका इस्तेमाल नहीं करती हूँ। देखिए कलेंचो पहले से तो सूख भी गए हैं, लेकिन इसमें ग्रोथ भी स्टार्ट है। तो थोड़ा थोड़ा बहुत पतला लिक्विड डाल रही हूँ, इसमें डाल दे रही हूँ। देखिए कल से इधर पानी नहीं डाली हूँ तो सारा छोटा वाला सदाबहार सब मुरझा गया है। ये मॉर्निंग ग्लोरी छोटा सा बॉटल में निकली हुई है, तो बारिश होगा तो सब terrace पे ले जाके लगा दूँगी। और भी आँगन में बहुत सारे प्लांट है, तो बस बारिश का इंतज़ार कर रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और हम सब काफ़ी मेहनत करते हैं तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए, पूरा देखिए। देखिए सब कलेंचो काफ़ी अच्छा ग्रोथ स्टार्ट हो गया है, रेड रेड इसमें लीव आ रहा। थोड़ा थोड़ा मैं सब में डाल दे रही हूँ, क्योंकि हमेशा तो ये नहीं हो सकता है संभव, तो आज मैं सब में डाल रही हूँ। मनी प्लांट का इधर कटिंग सब ग्रो हुआ है, बहुत सारा प्लांट ग्रो हुआ है। जैसे ही बारिश शुरू होगा पूरा balcony हरा भरा हो जाएगा। देखिएगा ये टर्टल वाइन में भी तो मैं कभी नहीं डाली हूँ, तो आज इसमें भी डाल रही हूँ। snake plant है, देखिए सब बहुत ऑक्सीजन से भरपूर प्लांट होता है, तो इसको आप अपने डाइनिंग रूम में भी लगा सकते हैं, स्टडी टेबल पर लगा सकते हैं। देखिए अरिका पाम भी, ये सब प्योरीफाइड प्लांट है, बहुत अच्छा प्लांट है। देखिए कड़ी पत्ता ट्रांसप्लांट के बाद कितना हेल्दी ग्रोथ इसमें स्टार्ट हो गया है, इसमें भी थोड़ा सा डाल दे रही हूँ। अभी ट्रांसप्लांट के बाद balcony में ही रखी थी। और देखिए ये jade plant में भी डालूँगी, इसको भी ज़रूरत है। सब snake plant इधर एकदम बहुत कम धूप आता है, क्योंकि टेबल पर रखी थी तो सब जल गया है। देखिए फिलोडेंड्रम है, ये बिना खाद के एक साल तक छोटा पॉट में रहा और देखिए अब इसमें कितना अच्छा ब्रांच बिना खाद डाले स्टार्ट हो गया है। अब खाद डालूँगी तो काफ़ी हेल्दी ग्रोथ होगा और एक से कितना प्लांट बन जाएगा। इस सब में एक ही साथ लगाई थी, छोटा छोटा कटिंग, एकदम बिल्कुल दो दो तीन तीन इंच का कटिंग लगाई थी और देखिए कितना बढ़िया हो गया सब, और कई प्लांट बन जाएगा। Thank you.